नमस्कार, VK NEWS देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ अलका सिंह। पिछले छह महीने से यूक्रेन युद्ध की आग में झुलस रहा है। बम के धमाकों से यूक्रेन दहल रहा है। ऐसा लग रहा है कि युद्ध का राक्षस यूक्रेन का अस्तित्व मिटा देना चाहता है। हर तरफ तबाही का मंजर, लेकिन रूस के सामने यूक्रेन डटा हुआ है। वहीं नाटो के सदस्य देश भी यूक्रेन की इस लड़ाई में उसके साथ हैं। युद्ध की विभीषिका झेल रहे यूक्रेन में एक तरफ जहां बम के धमाके हो रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ चौबीस अगस्त को यूक्रेन के स्वतंत्रता दिवस पर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री boris johnson कीव पहुंचे और यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की और यूक्रेन के राष्ट्रपति को आश्वासन दिया कि वो रूस के खिलाफ युद्ध जीतेंगे। इतना ही नहीं, ब्रिटेन के कार्यवाहक प्रधानमंत्री ने यूक्रेन को रूसी हमलों का सामना करने के लिए चौवन मिलियन पाउंड के पैकेज की घोषणा भी की, जबकि अमेरिका ने भी यूक्रेन को उसके स्वतंत्रता दिवस के मौके पर तीन अरब डॉलर का हथियार सहायता पैकेज देने का ऐलान किया था। अपने सहयोगी देशों की मदद से यूक्रेन रूस के खिलाफ युद्ध में डटा हुआ है। आपको बता दें कि रूस ने अब तक यूक्रेन के लगभग बाईस फीसदी इलाके पर नियंत्रण कर लिया है, जबकि इस लड़ाई की वजह से यूक्रेन की अर्थव्यवस्था बर्बाद हो गई है। पिछले छह महीने से चल रहे इस युद्ध में नुकसान का यूक्रेन की तरफ से ब्यौरा भी दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि रूस के पैंतालीस हजार से अधिक सैनिकों को यूक्रेनी सेना ने मार गिराया है। वहीं उनके दो सौ चौंतीस लड़ाकू विमान बर्बाद कर दिए गए हैं। इसके अलावा रूस के एक सौ निन्यानवे हेलीकॉप्टर और दो हज़ार के करीब टैंकों को नुकसान यूक्रेनी सेना ने पहुंचाया है। इस वीडियो में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए VK NEWS. नमस्कार।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।